Hello students, QFT solution में आज हम बात करने वाले हैं Indefinite और Definite Integration chapter पर। तो I hope इस चैप्टर को आपने रिवाइज कर लिया होगा, then उसके बाद में आपने अटेम्प्ट करने के बाद में ही आप इस वीडियो को देख रहे होंगे। तो चलिए बात करते हैं क्या प्रॉब्लम्स है हमारे पास में। तो फर्स्ट क्वेश्चन लिमिट से रिलेटेड है। अब ये इंटीग्रेशन अगर इन्वॉल्व हो रहा है लिमिट में तो आपको मालूम है कि इसको सॉल्व करने के लिए न्यूटन लेबनिज रूल का हम लोग यूज करते हैं। ठीक है, तो चलिए पहले से स्टैंडर्ड फॉर्म में लिख लेते हैं। तो ये आ जाएगा limit k tending towards zero, variable k है, and integration zero to k one minus cos four x upon x square plus two d x, और डिनोमिनेटर में हमारे पास में है two k cube. This is zero by zero form. तो इनडिटर्मिनेंसी चेक करना जरूरी है। इनडिटर्मिनेंसी अगर हम लोग यहाँ पर देखें तो ये जीरो बाई जीरो फॉर्म में है। नाउ इसे डिफ्रेंशिएट कर लेते हैं। तो डिफ्रेंशिएशन एलोपिटल रूल हम लोग यूज कर रहे हैं। इसका डिफ्रेंशिएशन हम लोग को मालूम है कि पहले ये अपर लिमिट हम लोग इसमें पुट करेंगे, फिर अपर लिमिट को के के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करेंगे। तो अगर मैं इसे पुट कर दूं तो ये आ जाएगा one minus cos four k and denominator में आपको मिल जाएगा के स्क्वायर प्लस टू, और इस टू के क्यूब का further derivative six k square. अब अगर हम इसे ध्यान से देखें तो ये one minus cos f x upon f x square इस स्टैंडर्ड लिमिट के फॉर्म में आ रहा है। तो थोड़ा सा रीअरेंजमेंट कर लेते हैं। Limit k tending towards zero one minus cos four k, हमें इसके लिए फोर के स्क्वायर डिनोमिनेटर में एडजस्ट करना पड़ेगा, एंड रिमेनिंग जो पार्ट है सिक्सटीन बैलेंस कर देते हैं। ठीक है, के स्क्वायर प्लस टू हमारे पास में एक एक्स्ट्रा यहाँ पर डिनोमिनेटर में फैक्टर आ रहा है, और के स्क्वायर तो हम एडजस्ट कर ही चुके हैं। ठीक है, और एक एक्स्ट्रा सिक्स भी है इंटू सिक्स। नाउ अब इसमें लिमिट हम लोग अप्लाई कर देते हैं। तो इसमें अगर हम लिमिट अप्लाई कर देंगे तो ये स्टैंडर्ड लिमिट आप लोगों को मालूम ही है, ये वन अपॉइंट टू होता है। यहाँ पर आ जाएगा सिक्सटीन, यहाँ पे डिनोमिनेटर में के की वैल्यू अगर जीरो रख दें तो सिक्सटीन सिक्स इंटू टू ये आ रहा है अपने पास में ट्वेल्व। तो अगर मैं इसे सिंप्लीफाई कर दूं तो ये आ जाएगा अपने पास में एट बाई ट्वेल्व या फर्दर टू बाई थ्री।
So answer is two by three, two by three यानी option C is correct, option C इसका करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, तो चलिए मूव करते हैं नेक्स्ट प्रॉब्लम की तरफ। ठीक है, तो नेक्स्ट प्रॉब्लम आपके सामने है, integration zero to infinity root x d x one plus x two plus x, then this integration value is equal to I की वैल्यू हमें फाइंड आउट करनी है, कुछ हमारे पास में ऑप्शंस है। तो यहाँ पर आपने Indefinite इंटीग्रेशन में ऐसे प्रॉब्लम देखे होंगे, जब भी हमारे पास में रेडिकल साइन आता है, जैसे यहाँ पे रूट एक्स प्रेजेंट है, तो रूट एक्स के लिए डील करना थोड़ा सा मुश्किल है। हम क्या करेंगे, यहाँ पर पावर को नेचुरल पावर में बदल लेते हैं। तो इस सब्सटीट्यूशन के बाद में जो ये इंटीग्रेशन आएगा वो हमारे लिए डील करना आसान होगा, ठीक है ना, उसका फॉर्म आपको समझ में आ जाएगा, then उसे हम इंटीग्रेट कर लेंगे। तो रूट एक्स को टी पुट कर देते हैं या एक्स को टी स्क्वायर पुट कर देते हैं। तो रूट एक्स को टी अगर पुट करेंगे तो dx को dt में अगर बदला जाए तो dx आ जाएगा, इधर बनेगा t square which is two t d t. Now this integration I किसके बराबर होगा, चेक करते हैं। X zero पर t की वैल्यू भी जीरो है, x infinity पर t की वैल्यू इंफिनिटी है, रूट एक्स की जगह पर हमने t रख दिया, dx को चेंज कर दें तो टू टी डी टी आ जाएगा, डिनोमिनेटर में चलते हैं, इस x की जगह पर टी स्क्वायर तो वन प्लस टी स्क्वायर और यहाँ पर भी आ जाएगा टू प्लस टी स्क्वायर। अब अगर इसे ध्यान से देखा जाए तो इसे पार्शियल फ्रैक्शन से आराम से सॉल्व कर सकते हैं। तो इसमें पार्शियल फ्रैक्शन हम लोग अप्लाई करेंगे और डायरेक्ट अगर आप थिंक कर सकते हो तो डायरेक्ट अप्लाई कर लीजिए। One upon one plus t square और one upon two plus t square with minus sign में रखता हूं, इन दोनों को मैं सेपरेट कर रहा हूं, फिर उसके बाद में अभी हम एडजस्ट कर लेंगे। तो यहां पर अगर देखें तो हमारे पास में आ रहा है टी स्क्वायर और कोई कांस्टेंट नहीं आ रहा है, तो कांस्टेंट अगर मुझे हटाना है तो यहां पर लेना पड़ेगा टू। तो अब अगर ऑब्जर्व करें तो यह आ जाएगा टी स्क्वायर माइनस का two t square minus two, two से टू कैंसिल हो जाएगा, एक माइनस का साइन आ रहा है उसको भी एडजस्ट कर देते हैं, यहाँ प्लस यहाँ माइनस और टू को बाहर रख लेते हैं डी टी। ठीक है, या आप एक काम ये भी कर सकते हो कि पहले टी स्क्वायर को आप एक वेरिएबल y मान लो, then two y upon one plus y two plus y के पार्शियल फ्रैक्शन कर लो एंड then बाद में फिर से y की जगह टी स्क्वायर रख दीजिए। अब ये स्टैंडर्ड इंटीग्रेशन है, तो इसका integration minus one upon one plus t square, this is minus tan inverse t, इसकी अगर बात करूं न्यूमरेटर में टू है, यहां पर आएगा one upon a, one upon a मतलब root two, this is tan inverse t upon root two, और लिमिट हम रखेंगे जीरो से इन्फिनिटी। तो चलिए इसमें वैल्यू रख देते हैं और देखते हैं फाइनल आंसर क्या आ रहा है। यहाँ पर टू आ जाएगा, इन्फिनिटी पर ये आएगा माइनस का पाई बाई टू प्लस का रूट टू, और यहाँ पर भी इन्फिनिटी पर आएगा पाई बाई टू। जीरो पर दोनों जीरो हैं, तो टू से टू कैंसिल कर लेते हैं, पाई को कॉमन निकाल लेते हैं, ये आ जाएगा pi root two minus one. So answer is pi into root two minus one, and ये ऑप्शन आ रहा है हमारे पास में ऑप्शन डी। ठीक है, तो ऑप्शन डी इज करेक्ट। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट प्रॉब्लम की तरफ। ओके, तो यहां पर दो इंटीग्रेशन गिवन है और आपको यहां पर एक इंटीग्रेशन की वैल्यू की हेल्प से दूसरे इंटीग्रेशन की वैल्यू को फाइंड आउट करना है। इस टाइप के प्रॉब्लम में बेसिकली आपको एक इंटीग्रेशन को दूसरे इंटीग्रेशन के फॉर्म में लाना है, ठीक है ना। तो समझ में तो आता है, यहां पर हम इसको इस फॉर्म में कन्वर्ट करेंगे, मतलब ये साइन टी जैसा कुछ क्रिएट करेंगे, साथ ही साथ लिमिट को भी दिमाग में रखना है, ठीक है ना। यहाँ पे लिमिट जीरो से वन है, जबकि यहाँ पर फोर पाई माइनस टू और फोर पाई है, तो उसी तरीके का कुछ सब्सटीट्यूशन हम लगाने की कोशिश करेंगे। तो यहाँ पर ये जो सेकंड इंटीग्रेशन है, मैं इसे आई टू नाम दे देता हूँ, इसको थोड़ा सा मैं रीअरेंज करके लिखता हूँ। Four pi minus two four pi, यहाँ पर है साइन का टी बाई टू। एक काम कर लेते हैं, डिनोमिनेटर में भी टी बाई टू क्रिएट कर लेते हैं, तो एक टू अगर मैं कॉमन ले लूँ तो यहाँ पर आ जाएगा two pi plus one minus का टी बाई टू। अब यहीं से सब्सटीट्यूशन पर दिमाग लगाते हैं, तो ये दिख जाना चाहिए हमें डिनोमिनेटर में वन प्लस टी लाना है, तो उसी डायरेक्शन में सोचते हैं। तो अगर ये two pi minus t by two, इसको अगर मैं एक नया वेरिएबल मान लूं तो ऑब्वियस सी बात है हम इसे डील कर सकते हैं। तो मैं काम करने जा रहा हूं two pi minus t by two, इसको मान लेते हैं x, let this is x, ठीक है। अब अगर ये x के बराबर है तो dt और dx में रिलेशन निकाल लेते हैं। यहां पर आ रहा है minus D T by two और इसकी अगर बात करें तो ये dx है। देखते हैं इससे इंटीग्रेशन आई टू में क्या चेंज आता है।
तो चलो लिमिट रखते हैं। T की वैल्यू अगर आप रखेंगे फोर पाई माइनस टू, तो फोर पाई माइनस टू पर ये बन जाएगा वन, ठीक है, ये बनेगा t by two की वैल्यू बन जाएगी अपने पास में टू पाई माइनस वन, तो ये बना जाएगा। और अगर मैं t की लिमिट रख देता हूं फोर पाई तो ये आ जाएगा जीरो। यहां पर न्यूमरेटर की अगर बात करें तो आएगा साइन t by two की जगह रख दूंगा two pi minus x. Denominator की बात करें, यहां पर टू है हमारे पास में एक्स्ट्रा, वैसे ये टू यहां से एडजस्ट कर देते हैं, डी टी की जगह टू डी एक्स रखेंगे या minus d t by two को मैं माइनस डी एक्स रख देता हूं, तो एक माइनस साइन यहाँ पर डी एक्स और डिनोमिनेटर में ये टू यहाँ से हटा देता हूँ क्योंकि ये टू बचेगा नहीं, और यहाँ पर आ जाएगा अपने पास में two pi minus t by two को मैंने एक्स रखा है तो वन प्लस एक्स। नाउ अब आपको ये दिख जा रहा होगा sine two pi minus theta वो होता है साइन थीटा, तो इस आई टू को हम लिख लेंगे इंटीग्रेशन वन से zero, this is sine x divided by one plus x, ठीक है। और अगर मैं इस लिमिट को इंटरचेंज करता हूं तो एक माइनस साइन आ जाएगा, तो इसी को हम लिख सकते हैं minus of integration zero to one sine x over d x, sine x over one plus x d x. और डेफिनेट इंटीग्रेशन में हमें मालूम है कि वेरिएबल चेंज करने से कोई फर्क नहीं पड़ता, यानी उस x की जगह पर अगर मैं t वापस रख दूं तो हमारा वापस ये a वाला इंटीग्रेशन आ जाएगा। So we can write this is minus of integration a. तो I2 जो इंटीग्रेशन है उसकी वैल्यू माइनस ए के बराबर आ रही है, so option B is correct. इसका आंसर ऑप्शन बी हमें मिल जाएगा। चलिए नेक्स्ट प्रॉब्लम देखते हैं। ओके, हमारे पास में एक इंटीग्रेशन है जीरो से pi by four tan x power n, where n is a natural number, n greater than equal to two है, and which of the following is false. तो यहाँ पर हमें ट्रू नहीं, हमें फॉल्स स्टेटमेंट पर कमेंट करना है। अभी आपका देखा हुआ प्रॉब्लम होगा, रिडक्शन फॉर्मूला में हम इस प्रॉब्लम को करते हैं और रिडक्शन फॉर्मूला का यूज हो रहा है इस ऑप्शन डी को देख करके समझ में आता है। तो सबसे पहले हम उसी पर ही टारगेट करते हैं, ऑप्शन डी को ऑब्जर्व करेंगे कि वो करेक्ट है या नहीं। तो यहां पर f ऑफ n और f of n minus two के समेशन को कैलकुलेट करते हैं। यह आ जाएगा जीरो से pi by four tan x power n और plus tan x power n minus two. थोड़ा सा इसे रीअरेंज करके लिखें तो ज़ीरो से पाई बाई फोर इसमें से टेन एक्स स्क्वायर आप कॉमन ले सकते हैं, tan x power n minus two को कॉमन ले सकते हैं, और यहाँ पर बचेगा one plus tan square x जो आ जाएगा सेक स्क्वायर। और अगर मैं टेन एक्स को टी के बराबर रख दूं तो टेन एक्स को टी पुट करने पर ये टी की पावर एन माइनस टू का इंटीग्रेशन जीरो से वन में बन जाएगा। तो जीरो से वन में टी की पावर एन माइनस टू का इंटीग्रेशन समझ में आता है टी की power n minus one upon n minus one, this is one upon n minus one. तो ऑप्शन डी हमारा करेक्ट है, हमें फॉल्स स्टेटमेंट चाहिए, तो ऑप्शन डी तो बिल्कुल सही हो गया। अब इससे रिलेटेड एक ऑप्शन जो मैच करता हुआ दिख रहा है वो ये है, हम बी पर कमेंट कर सकते हैं। तो चलिए बी पर बात कर लेते हैं। अब एक बात बहुत आसानी से समझ में आती है कि जो एफ एन होगा किसी भी नेचुरल नंबर के लिए जो आप एफ एन डिफाइन करेंगे, जीरो से पाई बाई फोर पे बात हो रही है, तो जीरो से पाई बाई फोर में कोई भी नेचुरल नंबर आप रख लो, ये तो हमारा पॉजिटिव ही होगा, टेन एक्स फंक्शन जो है। अब अगर ये पॉजिटिव होगा तो मैं बेसिक, बेसिकली ये प्रॉपर्टी पता होनी चाहिए कि पॉजिटिव फंक्शन का इंटीग्रेशन पॉजिटिव ही होता है। इसका मतलब अगर मैं f n plus f n minus two ये प्रूव कर चुका हूं, this is one upon n minus one, यहां से मैं लिख लूंगा कि जो एफ एन की वैल्यू होगी that is one upon n minus one minus f n minus two, ये वैल्यू मेरे पास में है greater than zero, some positive value, क्योंकि ये पॉजिटिव फंक्शन है। अब अगर ये पॉजिटिव वैल्यू है तो ऑब्वियस सी बात है कि ये इसको one upon n minus one से लेस कर देगा। तो एफ एन की जो भी वैल्यू आने वाली है वो हमारी one upon n minus one से तो लेस ही आने वाली है, ठीक है ना। ये अपन जस्टिफाई कर सकते हैं। तो ये भी करेक्ट है, ये करेक्ट आ रहा है, ये करेक्ट आ रहा है, हमें फॉल्स स्टेटमेंट चाहिए। तो अब आ जाते हैं इन दो ऑप्शन पर, ऑप्शन ए और ऑप्शन सी। ऑप्शन ए में कह रहा है कि एफ एन प्लस वन की जो वैल्यू होगी वो एफ एन से लेस होगी, तो ये चीज भी आप जस्टिफाई कर सकते हो। भाई एफ एन हमारे पास में है इंटीग्रेशन जीरो से pi by four tan x power n. अब अगर x की वैल्यू हम जीरो से पाई बाई फोर के बीच में लें तो जो टेन एक्स की वैल्यू है वो जीरो से वन के बीच में है। अब हमें ये एक बेसिक प्रॉपर्टी मालूम होनी चाहिए कि कोई नंबर अगर जीरो से वन के बीच में है और आप पावर इंक्रीज करते हो तो वैल्यू डिक्रीज होती है, ये वैल्यू ग्रेटर होगी tan x power n plus one से।
ठीक है। अब अगर ये इससे ग्रेटर है तो जो इंटीग्रेशन है एफ एन वो हमारा ग्रेटर होगा integration f n plus one से, ठीक है, क्योंकि ये जीरो से वन के बीच में है, पावर ग्रेटर है, पावर ग्रेटर है तो फंक्शन की वैल्यू कम होगी, ठीक है। तो यहां से अगर हम चेक करें तो f n greater than f n plus one आ रहा है, f n greater than f n plus one ये भी करेक्ट है। तो ये तीन ऑप्शन तो करेक्ट हो गए, इसका मतलब ऑप्शन सी ही गलत होगा, उस चीज को अपन जस्टिफाई कर लेते हैं। ये कह रहा है एफ एन की वैल्यू हाफ से तो ग्रेटर होगी किसी भी नेचुरल नंबर पर, लेकिन ऐसा है नहीं, ठीक है ना। अगर मैं एन बराबर टू ही रख दूं तो एन बराबर टू पर अगर चेक किया जाए तो एफ ऑफ टू की वैल्यू ये आएगा integration zero to pi by four tan square x. Tan square x को हम लोग लिख लेंगे sec square x minus one, sec square x का इंटीग्रेशन टेन एक्स और माइनस वन के लिए एक्स जीरो से पाई बाई फोर। इस वैल्यू को अगर देखा जाए तो this is one minus pi by four. क्या ये वैल्यू वन बाई टू से ग्रेटर है? तो ये वैल्यू वन बाई टू से लेस है, इसको वेरीफाई कर लेते हैं। अगर ऐसा होगा तो क्या one by two less than pi by four होगा, क्या four less than two pi होगा? तो हाँ, ये बात बिल्कुल सही है, ठीक है ना। फोर की value less than two pi ही होती है, इसका मतलब ये इससे हाफ से लेस आएगा, और अगर ये हाफ से लेस आएगा तो फिर ये वाला ऑप्शन तो गलत है, और जो रॉन्ग है, ठीक है ना, वही ऑप्शन आपको यहाँ पर फाइंड आउट करना था, ठीक है। तो I hope ये आपको प्रॉब्लम समझ में आया होगा। चलिए मूव करते हैं नेक्स्ट प्रॉब्लम की तरफ। Next problem I one I two दो इंटीग्रेशन है, फिर ये उसी टाइप का ही प्रॉब्लम आ गया, और हमें I one by I two चाहिए, तो यानी किसी एक इंटीग्रेशन को दूसरे इंटीग्रेशन से रिलेट करने की हम लोग कोशिश करेंगे। तो अगेन हम फिर से आई टू को टारगेट करते हैं और आई टू को I one में बदलने की कोशिश करेंगे। आई टू इंटीग्रेशन है जीरो टू वन, न्यूमरेटर में x square d x, denominator में e power x cube two minus x cube. फिर से अगर हम ध्यान से देखें तो इसको न्यूमरेटर में ले जाना है और यहां वन प्लस एक्स क्रिएट करना है, यहां वन प्लस एक्स क्रिएट करना है। तो इसी को दिमाग में रखते हैं, इसको वन प्लस एक्स में क्रिएट करने के लिए हम क्या करेंगे, एक्स क्यूब की जगह पर रखने वाले हैं वन माइनस टी, ठीक है ना। इस चीज को दिमाग में रखा, ये तो हमारा एक्सपोनेंशियल क्रिएट कर ही देगा, लेकिन डिनोमिनेटर में वन प्लस एक्स लाने के लिए इसको वन प्लस एक्स में बदलना जरूरी है। तो एक्स क्यूब की जगह वन माइनस टी रखेंगे तो ये वन प्लस टी बन जाएगा। चलिए इसको करते हैं डिफ्रेंशिएट, तो यहां से आ जाएगा three x square d x बराबर माइनस डी टी। इससे हमारा आई टू इंटीग्रेशन क्या बन रहा है, आई टू इंटीग्रेशन लिमिट रख देते हैं, x की वैल्यू अगर आप जीरो रखोगे तो t की वैल्यू मिलेगी आपको माइनस वन, सॉरी t की वैल्यू वन, और x की वैल्यू अगर आप वन रखेंगे तो t की वैल्यू मिलेगी जीरो। ये एक्स स्क्वायर डी एक्स तो माइनस डी टी में चेंज हो गया, माइनस डी टी, एक वन बाई थ्री हमें बैलेंस करना पड़ेगा यहां से, और डिनोमिनेटर में इस एक्स क्यूब की जगह पर आ जाएगा e power one minus t और साथ में वन प्लस टी। थोड़ा सा इसे रीअरेंज करते हैं, अगर इसे ध्यान से देखें ये वाला माइनस हम लोग यूज कर लेंगे लिमिट को वापस इंटरचेंज करने में, तो this is one upon three e integration zero to one, e की पावर माइनस टी को न्यूमरेटर में ले जाते हैं, this is e power t over one plus t d t. ठीक है, तो ये आपका वैसा ही कुछ आ गया जैसा कि यहाँ पर गिवन था, और इसे अगर मैं I one लिख दूं तो this is I one divided by three e, ये आई टू था तो I one by I two की वैल्यू आपको मिल जाएगी थ्री ई के बराबर। Three E is correct answer, option is correct. ठीक है, तो सेम ऐसा क्वेश्चन हम लोगों ने पहले भी देखा था, वही थीम इसमें भी आपको मिल रही है। चलिए नेक्स्ट आगे देखते हैं। ओके, Indefinite Integration का एक प्रॉब्लम है, सिंपल क्वेश्चन है। इंटीग्रेशन तो इसमें ज़्यादा यूज़ नहीं हो रहा है, लॉग की प्रॉपर्टी यूज़ हो रही है, तो बस उस लॉग की प्रॉपर्टी को यूज़ करते हैं और देखते हैं इसका आंसर क्या है। किस प्रॉपर्टी को हम यूज़ कर रहे हैं, a power log x base है, we know that ये एक्स के बराबर होता है, तो इसी प्रॉपर्टी को हमें यूज़ करना है। तो चलिए देखते हैं इंटीग्रेशन क्या है। इंटीग्रेशन ई की पावर, यहाँ पर भी बेस ई है, और अगर ये बेस ई है तो यहाँ पर आप लिख सकते हो, इस ई को हटा सकते हो, फाइव को पावर में ले जाएं तो this is x की पावर फाइव, पाई और पाई ये हट जाएगा, फोर को पावर में ले जाएंगे, माइनस एक्स की पावर फोर, डिनोमिनेटर में अगेन ये देखें तो ये है एक्स क्यूब, और इसकी अगर बात करें तो ये है एक्स स्क्वायर।
तो इसमें हम एक्स स्क्वायर कैंसिल कर सकते हैं, एक्स स्क्वायर कैंसिल कर दीजिए, यहाँ से एक्स की पावर फोर कॉमन आ गया, एक्स माइनस वन, यहाँ से एक्स स्क्वायर कॉमन आ गया, एक्स माइनस वन, तो एक्स स्क्वायर के साथ साथ एक्स माइनस वन भी कैंसिल हो जा रहा है, यानी इसे अगर देखा जाए तो ये है integration x square d x, x square का इंटीग्रेशन ये आ जाएगा x cube by three plus c. अब इसने बोला कि ये इंटीग्रेशन एफ एक्स के बराबर है, तो हमारा वही एफ एक्स है और एफ सिक्स सेवेंटी टू के बराबर है, इसी को एफ एक्स बोल देते हैं। तो कांस्टेंट वैल्यू के लिए उसने बोला एफ सिक्स सेवेंटी टू है, अगर मैं सिक्स रख दूं तो ये आ रहा है six cube divided by three plus c, this is seventy two. और अगर आप चेक करें तो ये वैल्यू ही सेवेंटी टू के बराबर आ रही है, और अगर ये सेवेंटी टू है तो सी की वैल्यू ज़ीरो आ जाएगी। सी की वैल्यू अगर ज़ीरो है तो एफ एक्स आ गया अपने पास में एक्स क्यूब बाई थ्री, और एफ एक्स अगर एक्स क्यूब बाई थ्री है तो फाइनल एफ ऑफ नाइन की वैल्यू के लिए हम लिखेंगे इसे नाइन क्यूब बाई थ्री। ठीक है, तो नाइन क्यूब बाई थ्री आप इस वैल्यू को फाइंड आउट कर सकते हो। ये आ जाएगा अपने पास में एट्टी वन इंटू थ्री और eighty one into three this is two four three. Answer is option D, two four three, two forty three. ठीक है, चलिए नेक्स्ट प्रॉब्लम पर आते हैं। ओके, अगेन दो इंटीग्रेशन है I one और आई टू, और फिर से हमें इनमें रिलेशन स्टेब्लिश करना है। अगेन ये उसी टाइप का ही प्रॉब्लम है, फिर से आपको इसमें दिमाग लगाना है और एक इंटीग्रेशन को दूसरे इंटीग्रेशन से कनेक्ट करना है। तो चलिए फिर से देखते हैं यहाँ पर आई टू इंटीग्रेशन को। आई टू में लिमिट है वन से लेकर के one by x d t over one plus t square, और I one में अगर देखें तो ये है एक्स से वन, एक्स से वन। तो समझ में आता है कि यहाँ पर क्या करना चाहिए। यहाँ पर t को अगर मैं वन अपॉन z से रिप्लेस कर दूं, रेसिप्रोकल फॉर्म में ले लूं, तो लिमिट को मैं वैसा बना सकता हूं। तो यहाँ से dt और dz में रिलेशन अगर देखा जाए तो dt आ जाएगा अपने पास में minus d z over z square. ठीक है, इसको पुट कर देते हैं तो इंटीग्रेशन आई टू वन पर वन ही आएगा, वन बाई एक्स पर एक्स आ जाएगा, एक माइनस साइन आ रहा है हमारे पास में, d z over z square, और यहाँ पर भी t को वन अपॉन जेड रख देंगे तो one upon one plus one plus one upon z square. या इसको अगर मैं मल्टीप्लाई कर दूं तो ये आ रहा है अपने पास में माइनस वन से लेकर के x d z over one plus z square.
तो अगर देखा जाए तो ये आपका x से वन था, ये वन से x आ रहा है, इस माइनस साइन को लिमिट इंटरचेंज करने में भी यूज कर लेते हैं और वेरिएबल से कोई फर्क पड़ता नहीं है। ठीक है, तो अगर ये I one है तो इसको भी आप I one ही बोल सकते हो। तो यहाँ पर I one और आई टू दोनों ही इक्वल आ रहे हैं, I one I to अगर दोनों सेम है तो ऑब्वियस सी बात है ऑप्शन ए हमारा करेक्ट यहाँ पर होगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट प्रॉब्लम देखते हैं। Next problem again indefinite integration का प्रॉब्लम है। साइन और कोसाइन यूज हो रहे हैं, साइन और कोसाइन यूज हो, हो रहे हैं तो आपको तुरंत ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन के इंटीग्रेशन का कॉन्सेप्ट याद आना चाहिए। और साइन और कोसाइन अगर दोनों यूज हो रहे हैं और यहाँ पर अगर आप इनकी पावर का सम अगर ऑब्जर्व करें तो एक की पावर है माइनस फाइव बाई सेवन और एक की पावर आ जाएगी minus nine by seven and this is minus two. तो ये टाइप आपको याद होगा, अगर साइन एक्स और कोसाइन एक्स की पावर का सम नेगेटिव इवन इंटीजर है तो उस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए टेन एक्स को टी पुट करते हैं। अब हमें टेन एक्स को तो टी पुट करना ही है और जो कॉस एक्स है उस कॉस एक्स को हम सेक एक्स से रिलेट करेंगे जिससे कि हम टेन एक्स के डेरिवेटिव में यूज कर पाए। तो सीधी सीधी बात है यहाँ पर कि आपको साइन को तो खत्म करना है, तो मैं साइन को खत्म करता हूं, यहाँ पर इसको बना लेता हूं tan x power nine by seven. ऐसा करने के लिए मैंने कॉस एक्स से डिवाइड किया है, यहाँ पर power minus five by seven थी, मैंने cos x power nine by seven divide किया है, मल्टीप्लाई भी करेंगे तो यहाँ पर cos x power nine by seven भी आएगा। चलिए थोड़ा सा इसे रीअरेंज करके लिखते हैं। अगर इसे देखा जाए तो ये आ गया कॉस एक्स पावर, ये नाइन बाई सेवन ऊपर जाएगा तो बन जाएगा minus two divided by tan x power nine by seven, या इसको आप लिख सकते हो sec square x divided by tan x power nine by seven. अब ये सबको समझ में आता है कि इसमें अगर हम टेन एक्स को टी पुट कर दें तो न्यूमरेटर में इसका डेरिवेटिव प्रेजेंट है। ठीक है, यानी अल्टीमेटली जो इंटीग्रेशन हमें करना है वो है t power minus nine by seven d t. तो t की power minus nine by seven, t power n का इंटीग्रेशन, t power n का इंटीग्रेशन सबको मालूम ही है, ये आएगा t power minus nine by seven plus one, जो अल्टीमेटली बन रहा है माइनस टू बाई सेवन, इसी से डिवाइड भी करेंगे प्लस सी। टी की जगह वापस हम टेन एक्स रख देते हैं और यहाँ से अगर मैं सिंप्लीफाई करूँ तो tan x power minus two by seven साथ में minus seven by two plus integration constant, option A हमारा करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, तो रूटीन प्रॉब्लम है।
चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट प्रॉब्लम की तरफ। नेक्स्ट प्रॉब्लम क्या है वो देखते हैं। मल्टीपल करेक्ट क्वेश्चन है। तो हमारे पास में एक फंक्शन है मॉडुलस से रिलेटेड, थीटा है जीरो पाई बाई टू से पाई, एंड then उसके बाद में हमें कुछ इंटीग्रेशन डेरिवेटिव पर बात करनी है। तो भाई सीधी सी बात है, इस प्रॉब्लम में इंटीग्रेशन या डिफरेंशिएशन से पहले तो सिंप्लीफिकेशन की बात आती है। तो हमारा ये जो फंक्शन है इसको हम सिंप्लीफाई कर लें और सिंप्लीफिकेशन के बाद में फिर देखते हैं इंटीग्रेशन क्या बनेगा। अब इसने बोला है कि जो थीटा है वो पाई बाई टू से पाई है। थीटा अगर पाई बाई टू से पाई है, सेकेंड क्वाड्रेंट में थीटा है, तो भाई सबको पता है कि इसमें हमारा जो कॉस थीटा है वो नेगेटिव क्वांटिटी होगी और साइन थीटा वो हमारी पॉजिटिव क्वांटिटी होगी। और मॉडुलस को ओपन करने के लिए इसका पता होना बहुत ज़रूरी है। तो सबसे पहले वाले मॉडुलस को देखते हैं। कॉस थीटा हमारा नेगेटिव है, साइन थीटा हमारा पॉजिटिव है, इस वाले मॉड के अंदर नेगेटिव क्वांटिटी आ रही है। तो हमें मालूम है कि मॉड के अंदर अगर नेगेटिव क्वांटिटी है, मॉड हटाएंगे तो साइन बदलना पड़ता है। तो इस मॉड को हटाते हैं, पहला मॉडुलस, एक मॉडुलस और है, ये जो थर्ड मॉडुलस है ये माइनस साइन के साथ आएगा, तो ये बन जाएगा minus three cos theta and plus sine theta. ठीक है, इसके साथ में ऐड होगा टू कॉस थीटा, फिर ये मॉडुलस लग रहा है ये वाला, एंड एक्स्ट्रा प्लस में cos theta and further modulus. अब सब कुछ इस पर डिपेंड कर रहा है, तो अगर मैं इसे सिंप्लीफाई करूं तो ये आ रहा है मेरे पास में sine theta minus cos theta. अब sine theta minus cos theta का मॉडुलस है, तो फिर से वही बात, कॉस थीटा नेगेटिव है, साइन थीटा पॉजिटिव है, ये अगर नेगेटिव है, नेगेटिव नेगेटिव प्लस हो जाएगा, ये पॉजिटिव है, मॉड के अंदर पॉजिटिव क्वांटिटी है, मॉड का कोई सिग्निफिकेंस नहीं है, तो ये आ जाएगा फर्स्ट वाला मॉडुलस, ये एज it is हम लिख देंगे sine theta minus cos theta, बाहर पड़ा हुआ है एक cos theta, cos theta cos theta cancel कर दें, this is mod of sine theta, mod of sine theta में अगेन मॉडुलस की कोई जरूरत नहीं है क्योंकि साइन थीटा पॉजिटिव है, तो ये आ जाएगा साइन थीटा के बराबर, यानी हमारा जो फंक्शन है वो सिंपली साइन थीटा के बराबर है। अब अगर ये साइन थीटा के बराबर है तो साइन थीटा का इंटीग्रेशन पाई बाई टू से पाई में, ये भाई सबको समझ में आ जाना चाहिए। साइन थीटा का जीरो से पाई में इंटीग्रेशन टू होता है, पाई बाई टू से पाई में हाफ हो जाएगा, ये वाला ऑप्शन करेक्ट है।
साइन स्क्वायर थीटा का पाई बाई टू से पाई में इंटीग्रेशन, तो पाई बाई टू से पाई में इंटीग्रेशन पाई बाई फोर होता है, इंटीग्रेट करके देख लें, ठीक है, तो ये वाला ऑप्शन भी आपको करेक्ट मिलेगा। साइन थीटा का differentiation cos theta, cos theta three pi by four पर minus one upon root two बिल्कुल सही है थर्ड सेकंड क्वाड्रेंट में, तो ये वाला ऑप्शन भी सही होगा। और ऑब्वियस सी बात है कि डी ऑप्शन गलत हो गया क्योंकि साइन थीटा का पाई बाई टू से पाई में इंटीग्रेशन वैल्यू वन होती है। तो ए बी सी यहाँ पर तीन ऑप्शन करेक्ट हैं, जो काम था बस वो इस मॉडुलस को सिंप्लीफाई करने का काम था। चलिए मूव करते हैं नेक्स्ट प्रॉब्लम की तरफ। Indefinite इंटीग्रेशन का प्रॉब्लम है, रूटीन क्वेश्चन है, ये टाइप देखते ही समझ में आ जाता है कि क्या करना है। तो यहाँ पर हम कॉस स्क्वायर एक्स से डिवाइड करेंगे, कॉस स्क्वायर एक्स से डिवाइड करने पर लिमिट नहीं है इसमें, न्यूमरेटर में आ गया सेक स्क्वायर एक्स, डिनोमिनेटर की बात करें तो a square tan square x plus b square. अब समझ आता है कि इसको सॉल्व करने के लिए टेन एक्स को अगर मैं टी पुट कर दूं तो इसे इंटीग्रेशन कर लेंगे, स्टैंडर्ड है, तो ये बन गया d t over a square t square plus b square. अब ये एक स्टैंडर्ड इंटीग्रेशन है, one upon x square plus a square का फॉर्मेट है, तो हमें इंटीग्रेशन मालूम होना चाहिए। यह आएगा one upon b tan inverse a t by b, और टी का कॉफिशिएंट भी आपको बैलेंस करना पड़ेगा, प्लस कांस्टेंट सी। तो ये जो रिजल्ट आ रहा है इसको इससे कंपेयर कर लेते हैं, one upon a b tan inverse, a की जगह पर ए ही है, this is a tan x upon b plus c, ठीक है। तो ये मानते हुए चलते हैं जो सी है वो इंटीग्रेशन कांस्टेंट ही है एंड uh, इसी से हमें इसे कंपेयर करना है। तो यहाँ से अगर मैं कंपेयर करूँ तो ए बी की वैल्यू हमें ट्वेल्व मिल रही है और ए बाई बी की वैल्यू हमें थ्री मिल रही है, और हमें ए और बी पर कमेंट करना है। यहाँ से अगर मैं इन दोनों को मल्टीप्लाई कर दूँ तो मल्टीप्लाई करने पर आ रहा है ए स्क्वायर की वैल्यू थर्टी सिक्स, यानी ए की वैल्यू प्लस माइनस सिक्स है, और ए अगर प्लस माइनस सिक्स है तो बी की वैल्यू करस्पॉन्डिंगली ए की वैल्यू सिक्स लेंगे तो बी की वैल्यू टू आएगी, तो ये आ जाएगा प्लस माइनस टू।
ठीक है, अब कह रहा है कि इसकी वैल्यू क्या हो सकती है, तो ये ट्रिग्नोमेट्री का एक स्टैंडर्ड रिजल्ट है। सिक्स टू ले लें, माइनस सिक्स माइनस टू ले लें, सिक्स माइनस टू ले लें, इस फंक्शन की रेंज में कोई फर्क नहीं पड़ता है। तो अगर इस फंक्शन की रेंज निकाली जाए तो इसकी जो रेंज आती है वो आती है minus root a square plus b square से लेकर के plus root a square plus b square तक। तो minus root a square plus b square is thirty six plus four forty and plus root forty. ठीक है, तो अब आपसे पूछ रहा है कि इसकी वैल्यू क्या क्या हो सकती है, तो माइनस रूट फोर्टी से प्लस रूट फोर्टी के बीच में सारी वैल्यूज हो सकती हैं। ये विद इन रेंज है, ये भी रेंज के अंदर है, ये भी है और ये भी है। इसका मतलब इसकी ये चारों वैल्यूज पॉसिबल है। चलिए आगे बढ़ते हैं। Let f x is a differentiable bijective function. Bijective function है ये, मतलब ये इन्वर्टेबल है, इसका इनवर्स एग्जिस्ट कर रहा है। और एक डिफरेंशियल इक्वेशन गिवन है, एफ डैश एक्स जीरो से x f t d t and one to x g t d t for all x greater than zero, zero पर वैल्यू वन है और जी एक्स एफ एक्स का इनवर्स फंक्शन है। इसको हम थोड़ा सा रीअरेंज करके लिखें तो हमें बात समझ में आ जाएगी। Zero to x f t d t plus, उसको इधर ले आते हैं वन से एफ एक्स, इसको मैं राइट हैंड साइड में शिफ्ट कर रहा हूं, जी टी डी टी, और ये वैल्यू आपको गिवन है एफ डैश एक्स के बराबर। तो डेफिनेट इंटीग्रेशन में एक प्रॉपर्टी हम लोग पढ़ते हैं इनवर्स फंक्शन से रिलेटेड, ए से b f x d x, c to d f inverse x d x. ठीक है, ये जो अपर लिमिट है, इस अपर लिमिट पर इसकी जो वैल्यू आ रही है वही इसकी अपर लिमिट होनी चाहिए और इसकी लोअर लिमिट पर ये वैल्यू लोअर लिमिट होनी चाहिए। ऐसा है यहाँ पर क्योंकि ये एफ एक्स है और एफ जीरो की वैल्यू आपको क्वेश्चन में वन के बराबर गिवन है और हमें मालूम है इसका रिजल्ट क्या होता है। ये होता है अपर लिमिट का product x into f x minus lower limit का प्रोडक्ट यानी जीरो, यानी अल्टीमेटली आपको ये एक रिलेशन दिया हुआ है। अब इस रिलेशन के बेसिस पर हम आगे बात कर लेते हैं। ये एक सिंपल सी डिफरेंशियल इक्वेशन है, इसे हम बोल सकते हैं this is d y by d x. अगर एफ एक्स को मैं वाई बोल दूं, this is x y. Solve कर लेते हैं, डी वाई ओवर वाई, इधर आ गया एक्स डी एक्स, इंटीग्रेट कर दें तो इंटीग्रेशन पर आ जाएगा l n y, this is x square upon two plus c, या वाई की वैल्यू फाइंड आउट कर लें या यही एफ एक्स है, इस एफ एक्स की वैल्यू आ जाएगी e power x square by two plus c.
अब क्वेश्चन में कह रहा है कि जो एफ जीरो की वैल्यू है वो वन है। अगर मैं x की वैल्यू जीरो रख दूं तो इसकी वैल्यू को वन लाने के लिए c की वैल्यू आपको यहाँ पर ज़ीरो के बराबर लेना पड़ेगा। तो एफ एक्स फंक्शन हम यहाँ पर ले सकते हैं e की power x square by two. अब अगर ये फंक्शन आ चुका है, एफ जीरो की वैल्यू इसमें वन के बराबर आ रही है, कोई दिक्कत नहीं है। जी ऑफ ई ये हमें चेक करना है, तो जी इसका इन्वर्स फंक्शन है। अगर g of e root two है तो इसका मतलब जी इनवर्स रूट टू यानी एफ ऑफ रूट टू की वैल्यू क्या ई के बराबर आ रही है। तो हाँ भाई ऐसा है, अगर मैं इसे चेक करूं तो एफ ऑफ रूट टू की वैल्यू ई पावर वन आ रही है, यानी जी ऑफ ई की वैल्यू आपके पास में रूट टू के बराबर होगी। ये ऑप्शन सही है। ऐसी जी ऑफ वन क्या रूट ई के बराबर है, इसका मतलब एफ रूट ई वन के बराबर होना चाहिए, ऐसा नहीं है। अगर मैं एक्स की जगह रूट ई रखूंगा तो वो वन के बराबर नहीं आ रहा है, तो ये वाला ऑप्शन तो गलत है। अगर एफ वन रूट ई है तो इसका मतलब आ, अच्छा ये तो हम डायरेक्ट ही देख सकते हैं। अगर यहाँ x की वैल्यू वन रख दें तो x की वैल्यू वन रखने पर e की पावर हाफ आ रहा है जो रूट ई के बराबर ही है, ये वाला ऑप्शन सही है। और ऑब्वियस सी बात है ये लास्ट वाला ऑप्शन हमारे पास में नहीं आएगा। तो इसमें आपके ये दो आंसर आ जाएंगे ए और सी। ठीक है, चलिए मूव करते हैं नेक्स्ट प्रॉब्लम की तरफ। Okay, f is a function defined from R to R, three sine x minus sine three x, फिर जी एक्स एक फंक्शन है और एच एक्स एक फंक्शन है। तो हमें यहाँ पर दो तरह के रिजल्ट देखने हैं, इस इंटीग्रेशन की वैल्यू क्या है और जी एक्स अगर एच एक्स से ग्रेटर है तो वो इंटरवल क्या होगा। तो पहला काम थोड़ा सा इसको सिंप्लीफाई करके लिख लेते हैं। इसको अगर मैं सिंप्लीफाई करूं, साइन थ्री एक्स का फॉर्मूला यूज कर लूं, three sine x minus four sine cube x, तो ये फोर साइन क्यूब एक्स के बराबर है। थोड़ा सा इसे भी सिंप्लीफाई कर लेते हैं, ये है three plus two cos square x minus one minus का फोर कॉस एक्स, या इसे अगर देखा जाए तो टू अगर कॉमन ले लें तो हमारे पास में आ रहा है कॉस स्क्वायर एक्स, फिर माइनस टू का कॉस एक्स, ये बन रहा है प्लस का टू यानी प्लस वन, टू कॉमन लेने के बाद, या इसे लिख सकते हैं two times one minus cos x या कॉस एक्स माइनस वन का होल स्क्वायर। तो जी एक्स फंक्शन हमारा two times one minus cos x का स्क्वायर है और एच एक्स तो क्लियर है ही। चलिए तो पहले देखते हैं इस इंटीग्रेशन की वैल्यू।
तो हमें चाहिए इंटीग्रेशन ज़ीरो टू पाई, मैं फंक्शन जो भी हम लोगों ने फाइंड आउट किए हैं उनको रख देता हूं। एफ एक्स फंक्शन है four sine cube x, g x function है two times one minus cos x का स्क्वायर, और एच एक्स फंक्शन आपके पास में ये रहा one minus two cos x d x. अब इसकी वैल्यू हमें निकालनी है, तो सबसे सिंपल बात यहाँ पर ये दिख रहा है कि अगर मैं cos x को t मान लूँ तो ये थोड़ा सा सिंप्लीफाई हो जाएगा, पॉलिनोमियल के फॉर्म में आ जाएगा। तो वही काम करते हैं, cos x को t मान लें, इंटीग्रेशन i किसके बराबर होगा देख लेते हैं। ज़ीरो पर ये वन हो जाएगा, ये माइनस वन हो जाएगा, डेरिवेटिव से एक माइनस साइन आएगा, साइन x एक हम dt में यूज़ कर लेंगे, यहाँ पर बचेगा four sine square x, and इस टू को भी इसके साथ ही एडजस्ट कर देते हैं, यहाँ पर है eight, one minus t whole square और one minus two t d t. इस माइनस को लिमिट इंटरचेंज करने में यूज कर लेते हैं, साइन एक्स को कॉस में बदल लेते हैं, this is eight times minus one से one, one minus t square, इधर आ जाएगा one minus t whole square and one minus two t d t. ठीक है, अब ये प्रॉपर्टी हमें मालूम है माइनस ए से ए, तो ये हमारा इवन फंक्शन है, लेकिन ये जो फंक्शन है वो इवन या ऑड नहीं है, जिसमें ये प्रॉपर्टी हम लोग अप्लाई कर देते हैं। तो देखते हैं नेक्स्ट पेज पर ये इंटीग्रेशन क्या बनेगा। तो दिस इंटीग्रेशन आई, इसे लिखा मैंने ज़ीरो से one, one minus t square, ये वाला पार्ट तो इवन है, एज it is रख लेते हैं, और इसके पहले क्या था one minus t square one minus two t, तो one minus t whole square और one minus two t, t की जगह पर अगर मैं माइनस टी रखूंगा तो plus one plus t square one plus two t, ये आ रहा है। इसको कर लेते हैं थोड़ा सा सिंप्लीफाई, देखते हैं ये क्या आ रहा है। तो इसकी अगर बात की जाए तो this is one plus t square minus two t into one minus two t, this is one plus t square plus two t one plus two t. तो सबसे पहले तो यहाँ पर हम लोग टी क्यूब का कोफिशिएंट देखते हैं, तो यहाँ से टी क्यूब का कोफिशिएंट बना माइनस टू टी क्यूब, यहाँ से आ रहा है plus two t cube, t cube वाला टर्म नहीं बचेगा। टी स्क्वायर का टर्म देखते हैं, तो प्लस का टी स्क्वायर प्लस का four t square, five t square, और इधर से भी आ रहा है फाइव टी स्क्वायर, तो ये आ गया टेन टी स्क्वायर। इसके बाद में टी का कोफिशिएंट देखें तो ये आ रहा है minus two t minus two t minus four t plus two t plus cancel हो गया, कांस्टेंट वन एंड वन यानी टू डी टी। तो ये एक सिंपल सी हमारे पास में पॉलिनोमियल इक्वेशन है। टू कॉमन ले लेते हैं, सिक्सटीन जीरो से वन, ये आ गया वन माइनस टी का स्क्वायर और इधर है five t square plus two. Simplify कर लिया जाए, सिक्सटीन जीरो टू वन, इसको मल्टीप्लाई कर दूं तो minus five t power four, फिर minus two t square plus five t square यानी थ्री टी स्क्वायर, और कांस्टेंट की बात करें तो प्लस का टू। अब ये जीरो से वन में इंटीग्रेट हो रहा है तो जीरो से वन में समझ में आता है टी की पावर फाइव बाई फाइव, तो this will be minus t की पावर फाइव, ये आ जाएगा t cube divided by three, three से थ्री भी कैंसिल हो गया, and plus two t, limit zero से one, five t square minus, okay यहाँ पे गड़बड़ हुई है, टू अगर कॉमन लेंगे तो ये तो वन आएगा, ये वन आएगा तो यहाँ पर भी करेक्शन होना चाहिए, ये आएगा five t square minus t square यानी फोर टी स्क्वायर, तो ये फोर टी स्क्वायर है और ये वन है, तो यहाँ पर भी कैलकुलेशन में एरर हो रही है। ये आ जाएगा four t cube by three and t. तो नाउ अब टी की वैल्यू को वन पुट कर देते हैं और देखते हैं फाइनल रिजल्ट। सिक्सटीन, ये माइनस वन ये प्लस वन कैंसिल हो जाएगा, four by three, this is sixty four divided by three. तो सिक्सटी फोर डिवाइडेड बाई थ्री ये इसका आंसर आ रहा है फर्स्ट पार्ट में। तो सिक्सटी फोर डिवाइडेड बाई थ्री यानी ऑप्शन ए तो अपना करेक्ट है। ठीक है, अब देख लेते हैं बी और D, G x H x से ग्रेटर कब है, तो इसको मैं यहीं पर चेक कर लेता हूं। G x greater than h x को सॉल्व कर लिया जाए। जी एक्स है हमारे पास में two times one minus cos x का होल स्क्वायर greater than h x यानी one minus two cos x. ठीक है, इसे अगर सिंप्लीफाई करें तो ये क्या आ रहा है, यार अपने पास में two cos square x minus four cos x, इसको अगर इधर शिफ्ट कर दें तो माइनस टू कॉस एक्स, एक टू यहां पर है तो यह आ जाएगा plus one greater than zero. तो एक्चुअल में ये चेक करना है। इसको अगर ध्यान से देखा जाए तो ये कुछ ऐसे लिखा हुआ है cos square x, cos square x minus two cos x plus one, जिसको लिख सकते हैं कॉस एक्स माइनस वन का whole square which is greater than zero. तो कॉस स्क्वायर एक्स और कॉस एक्स माइनस वन का होल स्क्वायर ऑब्वियस सी बात है ग्रेटर देन जीरो होगा, किसी भी इंटरवल में जीरो होगा, मतलब जो भी इंटरवल एच एक्स का दे रखा है इस कंप्लीट इंटरवल में होगा। तो जी एक्स हमारा एच एक्स से ग्रेटर होगा माइनस पाई से टू पाई में, ये बात बिल्कुल सही है, और इस इंटरवल में अगर करेक्ट है तो इसमें तो होगा ही होगा, यानी यहाँ पर ऑप्शन ए, बी और डी ये तीनों ऑप्शन सही। चलिए मूव करते हैं नेक्स्ट प्रॉब्लम की तरफ। Definite इंटीग्रेशन का प्रॉब्लम है, प्रॉपर्टी बेस्ड, तो चलिए प्रॉपर्टी अप्लाई करते हैं। तो इसमें लगाते हैं जीरो से टू ए क्वीन प्रॉपर्टी, ठीक है। तो जीरो से टू ए सीधे अगर मैं प्रॉपर्टी लगा दूं क्वीन प्रॉपर्टी, क्योंकि यहां पर f of two a minus x, अगर मैं x को टू पाई माइनस एक्स से रिप्लेस करूं तो रिपीट हो रहा है, तो ये हो जाएगा टू टाइम जीरो से pi same function cos x plus cos square x plus one upon mod cos x plus mod of sin x। फिर से क्वीन प्रॉपर्टी अप्लाई करते हैं, अगेन क्वीन प्रॉपर्टी जीरो से टू ए। तो जीरो से टू ए में अब यहां पर x को पाई माइनस एक्स से रिप्लेस करने पे ये रिपीट नहीं हो रहा है, कोई बात नहीं, तो इसे हम लिखेंगे टू टाइम्स जीरो से पाई बाई टू, जीरो से ए, यहां पर आएगा f of x plus f of pi minus x. तो ये डिनोमिनेटर तो एज it is, x को अगर पाई माइनस एक्स से रिप्लेस कर भी दूं तो कोई फर्क नहीं पड़ता, यहां पर ये f x as it is और एक टर्म और आएगा f of pi minus x.
तो f of pi minus x, x को अगर मैं पाई माइनस एक्स से रिप्लेस करूंगा, यहां पर आएगा माइनस का कॉस एक्स, इसमें कोई चेंज नहीं, कॉस स्क्वायर एक्स, वन में कोई चेंज नहीं, डी एक्स। ठीक है, तो ये क्वीन प्रॉपर्टी लगा दी है। कॉस एक्स से कॉस एक्स यहाँ पे कैंसिल हो गया, और अगर इस इंटीग्रेशन को फर्दर देखें, यहाँ लिख रहा हूं तो i बराबर आ गया टू टाइम्स इंटीग्रेशन जीरो से पाई बाय टू, न्यूमरेटर में हमारे पास में है two cos square x plus two और डिनोमिनेटर में मॉड की भी कोई ज़रूरत नहीं है, sine x plus cos x. ठीक है, अब इसके बाद में हम लोग क्या कर सकते हैं, यहां पर आप फिर से क्वीन प्रॉपर्टी लगा दो। ठीक है, तो फिर से क्वीन प्रॉपर्टी अगर मैं अप्लाई करूंगा, i बराबर ये टू टू फोर और यहां पर आ जाएगा जीरो से pi by four f of x and f of again pi by two minus x. ठीक है, तो यहां पर अगर इसे लिखा जाए तो ये टू मैंने कॉमन ले लिया है, यहां पर आ जाएगा cos square x plus one, pi by two minus x करेंगे तो वो बन जाएगा sine square x plus one. Denominator में अगर pi by two minus x करते भी हैं तो कोई फर्क नहीं पड़ता, ये sine x plus cos x ही बन रहा है। तो फिर से मैंने एक बार क्वीन प्रॉपर्टी लगाई है, जीरो से टू ए को लिख सकते हैं हम लोग जीरो से a f x plus f of two a minus x. अब अगर इसे फर्दर देखें तो जो इंटीग्रेशन यहां पर मुझे अब करना है वो है फोर टाइम्स, ये भी वन हो गया, तो one plus one plus one यानी थ्री अगर मैं इसमें कॉमन ले लूं तो जीरो से pi by four one upon sine x plus cos x. अब ये एक स्टैंडर्ड प्रोफाइल है, हम सब लोग को मालूम है ये कैसे होता है, उसको नेक्स्ट पेज पे देख लेते हैं। साइन एक्स और कॉस एक्स दोनों को आ, हम हाफ एंगल में बदल सकते हैं, टेन एक्स बाई टू, या ये भी चाहें तो आप यहाँ पर इसी को एक सिंगल फंक्शन में बदल करके रूट टू से मल्टीप्लाई डिवाइड करके कर सकते हैं। तो चलिए वो देख लेते हैं। तो ये लास्ट में आया है twelve integration zero to pi by four sine x plus cos x, इसमें एक रूट टू मल्टीप्लाई डिवाइड कर दूं और यहां पर लिख सकते हैं cos x minus pi by four. तो इसे लिख दें six root two zero to pi by four sec x minus pi by four. तो सेक एक्स का इंटीग्रेशन हम सब लोग को पता है, उसको यूज कर लेते हैं।
this is ln sec x plus tan x, 0 to pi by 4, 6 root 2 ln pi by 4 अगर रख दें तो ये बनेगा sec 0 which is 1, और यहाँ पर पाई बाई 4 अगर रख दें तो 0 आ रहा है, 0 अगर रख देंगे तो यहाँ पर आ जाएगा अपने पास में माइनस के साथ sec minus pi by 4 which is 1 upon root two, नहीं 1 अपॉन रूट टू नहीं, विच इज रूट टू, और यहाँ पर अगर 0 रखेंगे तो आएगा अपने पास में माइनस वन। तो ये बन रहा है टू माइनस रूट टू। तो ऑप्शन देख लेते हैं, ऑप्शन क्या है हमारे पास में। ओके, एक ऑप्शन तो हमारे पास में ये आ रहा है कि ये किसके बराबर है, तो ये six times zero to pi by two, मैंने यहाँ पर उसको भी हाफ कर दिया है, ठीक है ना। तो इसे six times zero to pi by two, क्योंकि इसमें अगर मैं किंग लगाऊंगा तो किंग लगाने पर रिपीट हो जाएगा, या क्वीन प्रॉपर्टी लगा दें तो ये again twelve zero to pi by four हो जाएगा। तो एक ऑप्शन तो हमारे पास में ये आ रहा है ए, और इसी को फर्दर सिंप्लीफाई करना है। ओके, तो हमारे पास में ऐसा कुछ ऑप्शन नहीं आ रहा है, तो इसको अपन चेक कर सकते हैं। आ, हमारा जो रिजल्ट आ रहा था टू माइनस रूट टू आ रहा था, तो अगर मैं इसे रैशनलाइज कर दूं इस वाले पार्ट को, इसको उस फॉर्म में बदल लेते हैं, इसको लिख सकते हैं L N and root two plus one से मल्टीप्लाई डिवाइड कर दें तो this is root two plus one whole square. Option C अगर करेक्ट है तो ठीक है, रूट टू प्लस वन से मल्टीप्लाई डिवाइड कर दिया। या इसे अगर चेक करें तो ये आ रहा है L N three plus two root two. तो अगर ये ऑप्शन सही है, ऑप्शन ए एंड सी दिया हुआ है, तो ओके, यहाँ पर अपना कैलकुलेशन फिर से देख लिया जाए। Sine x plus cos x आया था, cos x minus pi by four, sec theta, L N sec theta plus tan theta, zero to pi by four. यहाँ पर आ जाएगा पाई बाई फोर पर सेक जीरो वन, वो जीरो आ गया, जीरो पर sec pi by four root two, और ये आ जाएगा minus one, two minus root two.
तो सिक्स रूट टू का मतलब इसको अपन क्या लिख सकते हैं, अगर रूट टू प्लस वन का स्क्वायर लिखेंगे तो ये तो आएगा six times L N root two plus one. तो ये वाला ऑप्शन तो मैच नहीं कर रहा है क्योंकि वहाँ पर जो कैलकुलेशन आ रहा है हमारे पास में ये तो बन रहा है टू माइनस रूट टू, ये प्लस में और ज़ीरो रखने पर minus pi by four, two minus root two ही आ रहा है। ओके, तो इसका मतलब इसमें करेक्शन लग रहा है। ये वाला ऑप्शन जो आएगा इसको सिंप्लीफाई अगर करेंगे तो आएगा three root two L N, इसमें root two minus one multiply divide कर दें two minus root two. Okay, फिर से देखना पड़ेगा, zero to pi by four. Okay okay okay, यहाँ पर एक बेसिक मिस्टेक हो रही है। सिक्स रूट टू ये पूरा टर्म एक साथ ही है, तो पाई बाई फोर जब हम पुट करेंगे तो ये गड़बड़ हो रही है। यहाँ पर पाई बाई फोर रखा, सेक वन ये बनेगा अपने पास में वन, और ये अगर आप रखेंगे तो आ जाएगा ज़ीरो, मतलब zero minus L N. Okay, वो एक साथ पुट कर दिया था। ज़ीरो अगर पुट करेंगे तो ज़ीरो पर ये बनेगा अपने पास में रूट टू, और यहाँ पर अगर आप ज़ीरो पुट करेंगे तो बनेगा माइनस वन। तो आंसर आएगा ये, यानी इसको लिख सकते हैं हम लोग six root two and with minus sign, L N one की वैल्यू तो ज़ीरो ही है, L N root two minus one. ठीक है, पाई बाई फोर पर ये वैल्यू आ जाएगी अपने पास में सेक ज़ीरो वन, बिल्कुल सही है। ज़ीरो पर जब आप चेक करेंगे तो रूट टू एंड ज़ीरो पर ये माइनस वन। ठीक है, अब ऑप्शन चेक करते हैं यहाँ पर क्या करेक्ट ऑप्शन आ रहा है। तो यहाँ पर ये मैंने इसको कैलकुलेट किया था तो ये तो थ्री रूट टू इसकी भी ज़रूरत नहीं है। अब अगर इस वाले ऑप्शन को देखा जाए तो ये वाला ऑप्शन, ये टू बाहर आ जाएगा, इसका मतलब ये बन जाएगा हमारे पास में six root two L N root two plus one, और इस वाले ऑप्शन की अगर बात करें तो ये बनेगा six root two L N root two minus one. ठीक है, रूट टू माइनस वन से मल्टीप्लाई डिवाइड। तो ऑप्शन में करेक्शन लग रहा है क्योंकि जो हम यहाँ पर कैलकुलेट करके लाए हैं वो तो आया है हमारा minus six root two L N root two minus one. Okay, इसको लिख लेते हैं six root two L N one upon root two minus one. Further इसे रैशनलाइज कर दें तो six root two L N root two plus one लिख सकते हैं। Six root two L N root two plus one, six root two L N root two plus one, वो आपको मिल रहा है यहाँ पर। ओके, ऑप्शन सही है, ऑप्शन सी ही करेक्ट है यहाँ पर, और एक ऑप्शन ए अपना करेक्ट है। ठीक है, तो वहाँ पर थोड़ा केयरफुली हमें लिमिट को पुट करना था, उससे आंसर आ जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है हमारे पास में जीरो से टू कॉट इनवर्स, कॉट इनवर्स से रिलेटेड एक इंटीग्रेशन है। तो इस कॉट इनवर्स को हम सबसे पहले तो बदल लेते हैं टेन इनवर्स में। ठीक है, तो टेन इनवर्स में चेंज करने के लिए अगर इसे देखें तो ये x माइनस वन का होल स्क्वायर है, पॉजिटिव है, तो अगर ये पॉजिटिव है तो इसे हम लोग लिख सकते हैं tan inverse two upon x minus one का होल स्क्वायर। इसको लिखने में कोई परेशानी नहीं है। अब ये टेन इनवर्स में जो फॉर्मेट है, टेन इनवर्स से रिलेटेड सीरीज वाले क्वेश्चन भी आपने देखे होंगे, तो उसी डायरेक्शन में आगे बढ़ते हैं। जीरो से टू, यहाँ पर एक वन ऐड कर देते हैं और वन सब्ट्रैक्ट कर देते हैं, तो x माइनस वन का होल स्क्वायर माइनस वन। अगर इसे देखा जाए फर्दर तो ये आएगा अपने पास में a प्लस बी यानी x और a माइनस बी यानी x माइनस टू। और ध्यान से देखें तो न्यूमरेटर में इसी का डिफरेंस लिखा जा सकता है। तो ये tan inverse x minus tan inverse y की तरफ चला गया, तो इस इंटीग्रेशन को लिख लेंगे जीरो से two tan inverse x minus tan inverse x minus two.
तो इसे हमें इंटीग्रेट करना है और इस इंटीग्रेशन वैल्यू को चेक करना है कौन कौन से ऑप्शन करेक्ट हैं। इस वाले पार्ट में अगर मैं किंग प्रॉपर्टी लगा दूं, इसको अलग कर लेता हूं, और इसमें अगर किंग प्रॉपर्टी लगा दें, x को रिप्लेस कर दें टू माइनस एक्स से, तो टू माइनस एक्स से रिप्लेस रिप्लेस करते ही ये आ जाएगा इंटीग्रेशन ज़ीरो से टू टेन इनवर्स, इस x को अगर आप रखेंगे टू माइनस एक्स तो बन जाएगा माइनस एक्स, और टेन इनवर्स माइनस एक्स हमें मालूम है माइनस टेन इनवर्स एक्स होता है, तो इसको इसी के साथ क्लब कर दें तो ये अल्टीमेटली आ रहा है two times integration zero to two tan inverse x. तो अब हमें इसे इंटीग्रेट करना है, तो टेन इनवर्स एक्स को इंटीग्रेट करने के लिए बाई पार्ट्स की हेल्प ले लेते हैं। नेक्स्ट पेज पे देखते हैं, तो टू टाइम्स इंटीग्रेशन जीरो से two tan inverse x into one d x, two times इसका इंटीग्रेशन फर्स्ट फंक्शन सेकंड का integration minus tan inverse x का डिफरेंशिएशन, फिर बाद में हम लोग इसमें लिमिट लगा देंगे जीरो से टू। तो ये वाला इंटीग्रेशन और देख लिया जाए, two times x into tan inverse x minus ये है l n one plus x square, ठीक है, एक्स्ट्रा वन अपॉन टू। तो अब बस इसमें लिमिट रख देते हैं जीरो से टू, एक्स की वैल्यू अगर टू रख दें तो two into two four tan inverse two, ये टू और ये टू कैंसिल हो गया, माइनस एल एन टू रखने पर फाइव। तो हमारा आंसर आया इस इंटीग्रेशन का four tan inverse two minus L N five, four tan inverse two minus L N five, option B, ये हमारा करेक्ट आंसर है। अब एक ऑप्शन और इससे रिलेट कर रहा है कि ये जो हमारा इंटीग्रेशन है वो इस नंबर से ग्रेटर है या लेस है, तो वो हम इस तरीके से चेक कर सकते हैं कि हमारा जो टेन इनवर्स टू नंबर होगा this will be lesser than tan inverse root three, sorry two is greater than this, तो ये होगा ग्रेटर देन दिस।
टेन इनवर्स टू की value tan inverse root three से ग्रेटर है। और इसी तरीके से अगर हम चेक करें तो यहाँ पर एल एन फाइव है, अगर ई स्क्वायर लेंगे, ई स्क्वायर की वैल्यू होगी तो जो एल एन ई स्क्वायर की वैल्यू आएगी वो ग्रेटर आएगी अपने पास में एल एन फाइव से। ठीक है, तो अब हम इसमें क्या करें, इसमें यहाँ पर हम लोग एक माइनस साइन अप्लाई करके अगर मैं दोनों को ऐड कर देता हूं तो इसको अपन ऐसे लिख सकते हैं कि जो माइनस एल एन फाइव होगा this will be greater than minus L N E square and minus L N E square का मतलब है माइनस टू। तो अब मैं अगर इसे करस्पॉन्डिंगली ऐड कर दूं तो four tan inverse two minus L N five की जो वैल्यू आएगी, ठीक है ना, यानी इंटीग्रेशन की जो वैल्यू होगी वो tan inverse root three, tan inverse root three मतलब पाई बाई थ्री, उसमें फोर आप मल्टीप्लाई करेंगे तो ये बन जाएगा four pi by three minus two, इससे तो अपनी ग्रेटर होगी ही। तो यहाँ पर ऑप्शन बी और ऑप्शन सी ये दोनों करेक्ट होंगे। बी सी अगर करेक्ट है तो ऑब्वियस सी बात है डी हमारा गलत हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। ओके, नेक्स्ट इज पैराग्राफ। तो पैराग्राफ में यहाँ पर हमें पहले फंक्शन एफ एक्स तक पहुंचना पड़ेगा। एक बार फंक्शन एफ एक्स आ जाएगा तो उसके बाद में फिर हम ये इंटीग्रेशन सॉरी इस लिमिट को भी फाइंड आउट कर लेंगे। तो A B C D four distinct roots हैं, four distinct roots of this equation. अब अगर जरा इस इक्वेशन को हम नजर डालें तो ये इक्वेशन है x की power four minus four x plus three, और इधर भी अगर देखें तो x की पावर फोर, ठीक है, फिर ये बन जाएगा minus f dash one x cube, ये x मल्टीप्लाइड है यहां तक, फिर आएगा plus f double dash one x square minus four x plus f of one. अगर ए बी सी डी इस इक्वेशन के रूट्स हैं तो इसे सिंप्लीफाई कर लें, उस इक्वेशन के रूट्स भी ए बी सी डी होंगे। तो f dash one x cube, फिर minus f double dash one x square, फिर आ जाएगा अपने पास में minus four x minus four x, ये कैंसिल हो गया, और इसको अगर मैं इधर ट्रांसफर कर दूं तो three minus f of one must be zero. इसके ए बी सी और डी ये फोर रूट्स कह रहा है।
अब एक सिंपल सी बात है, किसी भी क्यूबिक इक्वेशन में आपको अगर उसकी डिग्री से ज़्यादा रूट्स मिलते हैं तो वो एक आइडेंटिटी होती है। इसका मतलब ये तभी पॉसिबल है जब आपका एफ डैश वन ज़ीरो हो, एफ डबल डैश वन भी ज़ीरो हो और एफ ऑफ वन की वैल्यू थ्री के बराबर हो। अब क्वेश्चन में ये भी कह रहा है कि एफ एक्स एक मोनिक पॉलिनोमियल डिग्री थ्री है, मतलब क्यूबिक पॉलिनोमियल है, और किसी भी क्यूबिक पॉलिनोमियल में वन पर डेरिवेटिव ज़ीरो है, यानी x माइनस वन एक फैक्टर होगा, डबल डेरिवेटिव भी वन पर ज़ीरो है, यानी x माइनस वन का स्क्वायर भी एक फैक्टर होगा, और वन पर वैल्यू थ्री है। तो यहाँ से हम आसानी से चेक कर सकते हैं कि ये हमारे पास में कुछ ऐसा होना चाहिए। वन पर वैल्यू ज़ीरो है, वन पर वैल्यू सॉरी थ्री के बराबर है, तो प्लस थ्री ले लेते हैं। इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे तो डिफ्रेंशिएट आएगा three times x minus one square, जिसकी वैल्यू ज़ीरो होगी वन पर, और डबल डेरिवेटिव भी आपका वन पर ज़ीरो होगा। तो क्यूबिक पॉलिनोमियल हमारा ऐसा कुछ होना चाहिए। अब अगर ये हम एफ एक्स निकाल चुके हैं तो अब इस लिमिट को फाइंड आउट करने में कोई इशू नहीं होना चाहिए। इसको चलो पुट कर देते हैं। तो यहाँ पर है x माइनस वन का whole cube minus sine cube x minus one, और एफ एक्स की जगह एफ एक्स माइनस थ्री अगर मैं रख दूँ तो x minus one cube whole power five by three. एक काम और कर लेते हैं, x माइनस वन को t पुट कर देते हैं, या x को t प्लस वन अगर रख दूं तो मेरा प्रॉब्लम बन गया limit t tending towards zero, this is t cube minus sine cube t upon t to the power five. तो इसे सॉल्व करने के लिए अब हम लोग फैक्टर्स कर लेते हैं, एलोपिटल भी लगा सकते हैं, जो मर्जी हो। तो limit t tending toward zero, अगर मैं इसमें फैक्टर्स कर दूं t minus sine t upon t cube, ये आपने बहुत बार सॉल्व किया होगा, और यहाँ पर आएगा t square plus sine square t plus t into sine t, इसके साथ में ले लेते हैं टी स्क्वायर। तो बस अब यहाँ पर एक्सपेंशन लगा दीजिए या एलोपिटल लगा दीजिए। साइन टी का expansion t minus t cube upon factorial three, तो ये दिख जाना चाहिए, ये तो आएगा वन अपॉन सिक्स, और यहाँ पर अगर टी स्क्वायर डिवाइड कर दें तो वन वन वन, ये वन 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 लिमिट आ रही है, सो आंसर आना चाहिए वन अपॉन टू। तो इसका आंसर होगा वन अपॉन टू, यानी ऑप्शन ए। तो ऑप्शन ए हमारा करेक्ट आंसर इसमें है।
चलिए, तो इसी फंक्शन को यूज करके पैराग्राफ का अगला प्रॉब्लम होगा। तो इस फंक्शन को मैं हाईलाइट कर देता हूं और देखते हैं नेक्स्ट प्रॉब्लम क्या है। तो नेक्स्ट प्रॉब्लम में सारी बातें वही हैं। अब कह रहा है कि ये जो इंटीग्रेशन है वो इसके बराबर है, तो हमें इस इंटीग्रेशन तक जाना पड़ेगा। एफ एक्स हम फाइंड आउट कर ही चुके हैं, तो dx over f x minus three आएगा x minus one का whole cube upon x minus one and plus four. ये तो एक स्टैंडर्ड इंटीग्रेशन है, four plus x minus one का स्क्वायर, ये आएगा one upon a tan inverse x minus one divided by two plus c. ठीक है, तो वैसा ही कुछ है। और इसने ये भी बोला है कि जी ऑफ थ्री की वैल्यू पाई बाई फोर है, अगर मैं इसमें थ्री रख दूं तो पाई बाई फोर आ भी रहा है, तो यही जी ऑफ एक्स है। और अगर ये जी ऑफ एक्स है तो इसमें फाइव और सेवन रख करके वैल्यू निकालनी है। तो g of five plus g of seven, अगर इसको देखा जाए, फाइव रख दो, फाइव रखने पर बन रहा है टेन इनवर्स टू, सेवन रखने पर बन रहा है टेन इनवर्स थ्री। तो tan inverse two plus tan inverse three formula लगा सकते हैं, या एज ए स्टैंडर्ड रिजल्ट भी आपको ये याद होगा, तो जैसे मर्जी हो करना है। अगर मैं फॉर्मूला लगा दूं तो this will be pi plus, क्योंकि x y greater than one है, tan inverse x plus y upon one minus x y. तो this is pi plus tan inverse minus one, pi minus pi by four, यानी इसका आंसर आ जाना चाहिए three pi by four, option D is correct. ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। फिर से एक पैराग्राफ है 17 टू 18, दो प्रॉब्लम है। Function f x is a polynomial of degree at most three such that f x plus one is divisible by x minus one square और f x minus one divisible by x plus one square. तो इसका मतलब ये है कि एफ एक्स प्लस वन ये अगर x माइनस वन स्क्वायर से डिविजिबल है, ठीक है, तो साथ में कुछ कोशेंट मान लेते हैं। इससे हमें क्या-क्या पता लग रहा है। सबसे पहली बात, अगर वन पर वैल्यू निकालें तो वन पर ये साइड ज़ीरो आएगी, वन पर वैल्यू होगी माइनस वन, और अगर मैं डिफ्रेंशिएट कर दूं तो वन पर वैल्यू होगी ज़ीरो। ठीक है, क्योंकि यहाँ पर ये x माइनस वन का फैक्टर बचा ही रहेगा, तो वन अगर मैं एफ डैश वन निकालूंगा यहाँ पर, इस साइड का डेरिवेटिव एफ डैश एक्स, तो वन पर वैल्यू ज़ीरो आएगी। ऐसी सेकंड इंफॉर्मेशन है f x minus one ये कह रहा है ये x प्लस वन स्क्वायर से डिविजिबल है, यहाँ पर मैं मान लेता हूँ इसके साथ में q1x प्रेजेंट है। तो फिर से वैसी ही बात है, अगर मैं x की वैल्यू को माइनस वन रख दूं तो माइनस वन पर आएगी वैल्यू वन, और डिफ्रेंशिएट कर दूं तो माइनस वन पर डेरिवेटिव ज़ीरो है। ठीक है, अब यहां से हम फंक्शन को पिक करते हैं। डिग्री इसने बोला है एटमोस्ट थ्री है, तीन से ज़्यादा नहीं ले सकते, मतलब मैक्सिमम तीन तक ही जाएंगे। और ये तीन डिग्री का ही एक पॉलिनोमियल हम बना सकते हैं, क्योंकि तीन डिग्री पॉलिनोमियल में चार अननोन होते हैं, चारों अननोन निकालने की इंफॉर्मेशन है। अच्छा, हमारा जो एफ डैश एक्स होगा वो एफ डैश एक्स क्वाड्रेटिक होगा, और इस क्वाड्रेटिक के दोनों रूट हमारे पास में है, तो इससे लिख सकता हूँ k times x plus one x minus one. तो इसको इंटीग्रेट करके हमें अननोन की वैल्यू को फाइंड आउट करना है। This is k into x square minus one, integrate कर देते हैं तो एफ एक्स की वैल्यू आ जाएगी k into x cube by three minus k x and plus lambda, integration constant. अब हमारे पास में दो इंफॉर्मेशन ये भी है, वन और माइनस वन पर वैल्यू दे रखी है, इसका कैलकुलेशन कर लेते हैं। वन पर वैल्यू माइनस वन है, तो अगर मैं x की वैल्यू वन रख दूं तो one by three minus one plus lambda, one पर वैल्यू माइनस वन, और x की वैल्यू माइनस वन पर वैल्यू वन है, माइनस वन अगर रख दें, अच्छा यहाँ पर k भी आएगा वन रखने पर, माइनस वन रख देंगे तो माइनस के बाई थ्री, यहाँ माइनस वन रखेंगे तो प्लस का k, यहाँ पर भी k था वन रखने पर, plus lambda, this is one. तो देख लेते हैं ये क्या वैल्यू आ रही है। अगर मैं दोनों को ऐड कर दूं, के बाई थ्री, ये के कट गया, इधर भी कट गया, लैम्डा की वैल्यू ज़ीरो, और लैम्डा की वैल्यू अगर ज़ीरो ले लें तो यार अपने पास में minus two k by three, यानी के की वैल्यू आ जाएगी थ्री बाई टू। तो k की वैल्यू थ्री बाई टू रख दें, लैम्डा की वैल्यू ज़ीरो रख दें, तो यहाँ पर फाइनल बात जो है वो है एफ एक्स फंक्शन हमारे पास में x cube divided by two minus three by two x. अब आते हैं इस इंटीग्रेशन के सवाल पर। इसने बोला एफ ऑफ साइन थीटा के बारे में क्या ख्याल है ज़ीरो से टू पाई में, तो यहीं पर मैं लिख देता हूं, हमारा क्वेश्चन बन गया ज़ीरो से two pi f of sine theta, x की जगह साइन थीटा रख दो, sine cube theta minus three sine theta whole divided by two d theta.
अब ज़ीरो से टू पाई में अगर मैं इसमें क्वीन प्रॉपर्टी लगा दूं सीधे, तो f of two pi minus x, तो sine two pi minus theta minus sine theta होता है, ये भी माइनस साइन होगा, तो क्वीन प्रॉपर्टी की हेल्प से डायरेक्ट अपन इसे ज़ीरो बोल सकते हैं यूजिंग क्वीन प्रॉपर्टी, ठीक है ना। इसको इंटीग्रेट करने की ज़रूरत नहीं है, ज़ीरो से टू पाई में इंटीग्रेशन वैल्यू ज़ीरो, तो ये करेक्ट है। चलिए आगे बढ़ जाते हैं, नेक्स्ट प्रॉब्लम देखते हैं। Function f x x cube by two minus three by two x है, तो एफ एक्स फंक्शन जो आया है उसको यूज कर लेते हैं। ये आया है x cube minus three x upon two minus three x upon two, ये है एफ एक्स। उसके साथ में यहाँ पर है one third of minus three by x square whole power one by three d x. तो ये एक मैनिपुलेटिंग इंटीग्रल है, इसमें फंक्शन और उसका डेरिवेटिव हमें सेट करना पड़ेगा, तो थोड़ा सा हमें यहाँ पर दिमाग लगाना है। इसमें से अगर मैं एक x को इस ब्रैकेट के अंदर ट्रांसफ़र कर दूं तो this is one by two, इसको बाहर रख लेते हैं, x को ट्रांसफ़र करते हैं, यहाँ पर बचा x square minus three x. ये x जब ब्रैकेट के अंदर जाएगा तो x क्यूब बन जाएगा, तो हम इसे लिख पाएंगे x क्यूब अपॉन थ्री। यहाँ पर x क्यूब मल्टीप्लाई कर दें तो बचेगा माइनस का three x whole power one by three. और अब अगर हम इस पर ध्यान दें तो इसमें से एक x भी हटाना पड़ेगा क्योंकि x हमने कॉमन लिया है। तो इसे अगर हम लोग ऑब्जर्व करें तो इसको अगर मैं t मान लूं तो इसका डेरिवेटिव हमारे पास में ये गिवन है, इसका डेरिवेटिव आ जाएगा x स्क्वायर माइनस थ्री। इसका मतलब ये फर्दर हमारा चेंज हो जाएगा t power one by three d t की तरफ, एक वन बाई टू रहेगा ये वाला। तो इसे अगर मैं फर्दर इंटीग्रेट कर दूं और फाइनल आंसर की बात करूं तो ये आएगा हमारे पास में वन अपॉन टू तो था ही, t की power x plus one four by three upon four by three plus c, ठीक है। तो इसे अगर ऑब्जर्व किया जाए तो t, t है x square by three minus three x power four by three and three by eight, यही अपना आंसर है। तो ऑप्शन सी इज करेक्ट. तो मेन इसमें फंक्शन एफ एक्स को फाइंड आउट करना था, फंक्शन एफ एक्स एक बार आपने फाइंड आउट कर लिया तो फिर आप फर्दर आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं।
Now subjective type questions. Question number 1, एक Indefinite Integration है और इसको सिंप्लीफाई करके ऐसा कुछ लाना है। तो ये एक मैनिपुलेटिंग इंटीग्रल है, हमें मालूम है इसमें क्या करना होता है इस टाइप के क्वेश्चन में। यहाँ से ये हाईएस्ट पावर को बाहर फेंकेंगे, वो बन जाएगा x की पावर 20। तो ये वन अपॉन एक्स क्यूब बन जा रहा है। इसको अगर मैं t एज्यूम कर लूँ तो इसका डेरिवेटिव आ जाएगा minus two upon x cube d x is equal to d t. इससे इंटीग्रेशन में क्या चेंज आएगा वो जरा देख लिया जाए। तो ये बन गया minus one upon two d x upon x cube को तो मैंने यूज कर लिया है, यहाँ जाएगा d t upon t to the power ten. तो ये t to the power minus ten है, t to the power minus ten का इंटीग्रेशन कर देते हैं तो minus one upon two, this will be t to the power minus nine upon minus nine plus c. अब इसको हमें केवल कंपेयर करना है, तो t को वापस रख दें, this is one upon eighteen, और t को अगर मैं पुट कर दूं one upon x square plus one power minus nine plus c, तो इसे अगर सिंप्लीफाई कर देंगे तो वो x square upon one plus x square whole power nine आपको मिल जाएगा। ओके, तो इसमें कुछ गड़बड़ है, ये आ रहा है अपने पास में one upon eighteen x square upon one plus x square whole power nine. ठीक है, तो इसने पूछा है एन बाई एम, तो यहाँ पर शायद m होना चाहिए, और अगर इससे हम इसे कंपेयर करें तो n की वैल्यू आ जाएगी 18 और m की वैल्यू आ जाएगी 9। तो 18 बाई 9 यानी 2 इसका आंसर आपको मिल जाएगा। ठीक है, तो ये इसमें करेक्शन है, यहाँ पर m होना चाहिए। चलिए मूव करते हैं आगे। Let f R to R be a differentiable function satisfying this uh, rule for all x, then number of integers in the range of fx is capital N, then 3n by 4 is. तो हमें यहाँ पर इस फंक्शन तक पहुँचना पड़ेगा। देखने के साथ ही समझ में आता है डिफरेंशिएशन तो करना चाहिए, लेकिन थोड़ा सा यहाँ पर ध्यान रखेंगे। यहाँ पर है f of t cos t, और साथ में है cos t minus x। तो डिफ्रेंशिएट तो करेंगे, लेकिन यहाँ पर डिफ्रेंशिएशन डायरेक्ट नहीं कर सकते। तो यहाँ पर वेरिएबल t है, तो इसमें अगर मैं किंग प्रॉपर्टी लगा दूं, तो किंग प्रॉपर्टी लगाने का मतलब t को रिप्लेस कर पाएंगे हम लोग यहाँ पर a plus b minus t से, यानी x minus T से। तो ये किंग प्रॉपर्टी लगाने के बाद में बन जाएगा cos of minus t। Cos of minus t को आप cos t ही लिख सकते हैं, यानी fx function जो है उसे लिख सकते हैं zero to x f t cos t, और ये बन जाएगा माइनस का cos t dt। तो नाउ अब इसे हम डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं। डिफ्रेंशिएशन करके यहाँ पर हम लोग देखते हैं क्या आता है। एफ डैश एक्स ये आ जाएगा f x into cos x और माइनस का भी cos x, या इसे बोल देंगे this is f x minus one into cos x. ठीक है, इसमें एफ ज़ीरो की वैल्यू हमारे पास में ज़ीरो है, ये भी लिख लेते हैं क्योंकि आगे फर्दर हमें इंटीग्रेट करना है, तो इंटीग्रेशन वैल्यू को फाइंड आउट करने के लिए तो ये कुछ ऐसा आ रहा है भाई। नाउ इसे इंटीग्रेट कर लेते हैं, तो इसको डिवाइड कर दें यहाँ पर, तो इसे लिख देता हूँ d y over y minus one, ये y minus one इधर चला गया और इधर है cos x d x integrate. तो this is l n y minus one cos x का integration sine x plus c. ठीक है, x बराबर जीरो पर वैल्यू हमारे पास में जीरो है, यहाँ पर इनफैक्ट मॉड लगाएंगे अदरवाइज प्रॉब्लम होगी। तो x बराबर जीरो पर वैल्यू अगर जीरो है y की वैल्यू, तो c की वैल्यू भी आपको जीरो ही मिल जाएगी। अब c की वैल्यू अगर जीरो मिल जा रही है तो फंक्शन क्या है वो देख लेते हैं। तो फंक्शन मैं यहाँ लिख रहा हूँ, ये आएगा y minus one modulus है plus minus e power sine.
तो y की दो वैल्यू दिख रही हैं, एक है one plus e power sine x और एक है one minus e power sine x। हमें ज़ीरो पर वैल्यू ज़ीरो चाहिए तो ये होगा one minus e power sine x, ये होगा हमारा फंक्शन, क्योंकि x zero पर वैल्यू ज़ीरो भी चाहिए। अब अगर ये फंक्शन है, डोमेन इसकी ऑल रियल है, हमें चाहिए इसकी रेंज, और रेंज के बाद में फिर नंबर ऑफ इंटीजर्स। तो चलो रेंज देख लेते हैं। तो फंक्शन आ चुका है हमारे पास में one minus e power sine x. Range बड़े आसानी से समझ में आती है, जब आप साइन एक्स की वैल्यू को मिनिमम रखोगे तो यहाँ पर आएगा max value one minus one by e, और मैक्स रखेंगे तो आएगा मिनिमम। तो वन माइनस ई से लेकर के one minus one by e के बीच में ये नंबर जाएगा, ठीक है ना। साइन एक्स की वैल्यू वन रखेंगे तो ये लार्जेस्ट होगा, यानी मिनिमम वैल्यू आएगी, और माइनस वन जब रखेंगे तो आपको यहाँ पर मैक्स वैल्यू मिलेगी। अब अगर इसकी रेंज में अगर मैं इंटीजर ऑब्जर्व करूं तो इंटीजर्स क्या क्या आएंगे? इंटीजर्स आएंगे वन माइनस ई, ई की वैल्यू अगर मैं रख दूं टू पॉइंट सेवन अप्रोक्सीमेटली, तो ये आ रहा है माइनस वन पॉइंट समथिंग, तो माइनस वन आपको मिलेगा और एक ज़ीरो मिलेगा। तो हमारे पास में जो इंटीजर्स आ रहे हैं वो आ रहे हैं दो इंटीजर। अब अगर दो ही इंटीजर आ रहे हैं तो थ्री एन बाई टू की जो वैल्यू होगी वो होगी, एन की वैल्यू टू रख दें तो थ्री बाई टू, और थ्री बाई टू का मतलब ये आंसर होगा वन पॉइंट फाइव जीरो। ठीक है, तो इतना सा काम आपके पास में था, रेंज निकालनी है, then उसके बाद में इंटीजर्स काउंट करने हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन एक इंटीग्रेशन है और सिंपल से इंटीग्रेशन की बात कर रहे हैं। एल एन रूट एक्स, इस हाफ को आप बाहर फेंक दो तो हम इसे लिख सकते हैं one by two L N x, denominator में भी एक्स डी एक्स। समझ में आता है, एल एन एक्स को अगर मैं टी ले लूँ तो one upon x d x ये डी टी में यूज कर लेंगे, ठीक है, यानी ये इंटीग्रेशन है one upon two integration t d t. तो इसका फर्दर इंटीग्रेशन अगर कर दिया जाए तो ये है t square divided by two, two two four plus c, और टी को मैं रख देता हूं वापस एल एन एक्स। अब इसने ये भी बोल दिया है कि जी ऑफ वन जो है वो ज़ीरो के बराबर है। अब अगर जी ऑफ वन ज़ीरो के बराबर है तो यही हमारा जी एक्स होगा।
तो यहाँ से अगर मैं g of e power six calculate करूँ तो this is one fourth of, इसे अगर ई पावर सिक्स रखेंगे तो this will be six square thirty six divided by four nine. तो करेक्ट आंसर इज नाइन। ठीक है, सिंपल सा क्वेश्चन था। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू। ये फिर से वैसा ही क्वेश्चन आ गया जो स्टार्टिंग में था। दो इंटीग्रेशन है, अब इन दोनों इंटीग्रेशन को हमें रिलेट करना है, यानी एक इंटीग्रेशन को दूसरे वाले इंटीग्रेशन में बदलने की कोशिश करते हैं। तो इस वाले इंटीग्रेशन को I one मान लेते हैं, इस वाले इंटीग्रेशन को आई टू मान लेते हैं और I one को आई टू में चेंज करने की कोशिश करते हैं। तो मैं I one को पकड़ता हूं, I one is root two zero to pi by four g of cos two x and cos x. तो इसमें लगा देते हैं किंग प्रॉपर्टी। किंग प्रॉपर्टी अगर मैं अप्लाई कर दूं तो I one ये आ गया root two integration zero to pi by four, यहां पर x को pi by four minus x से रिप्लेस कर दें तो this will be g of sine two x. यहां पर x को pi by four minus x से रिप्लेस कर दें तो g of pi by four minus x d x. इसको फर्दर सिंप्लीफाई कर दें, वैसा आपको दिखने लग गया होगा जो आई टू है, तो ये आ गया अपने पास में रूट टू इंटीग्रेशन, मूव कैसे कर रहे हैं, g of sine two x, और इसको आप ओपन कर दीजिए तो cos x cos pi by four plus sine x sine pi by four, यानी यहां पर आ जाएगा sine x plus cos x upon में रूट टू। तो रूट टू से रूट टू आप कैंसिल कर दीजिए और अगर ध्यान दें यहां पर तो ये वैल्यू किसके बराबर आ जाएगी, दिस इज रूट टू से रूट टू उड़ा देते हैं तो ये आपका डिनोमिनेटर के बराबर आ जा रहा है, दिस इज आई टू। ठीक है, तो I one is equal to हमारे पास में आ रहा है आई टू, तो ये जो आई था वो I one by I two था, I one by I two की वैल्यू हमारे पास में वन आ गई, बराबर आ रही है। तो इसका मतलब अगर मैं आई बाई टू की बात करूंगा तो वो आएगा one by two, one by two is point five zero, ये हमारा करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं।
Question number 23, f is a twice differentiable function satisfying this differential equation. पाँच मिनट। तो इसको सॉल्व करना आप लोगों को पता है, डिफरेंशियल इक्वेशन है, लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन के कॉन्सेप्ट से कर लेते हैं। इसका इंटीग्रेटिंग फैक्टर अगर मैं निकाल दूं तो इंटीग्रेटिंग फैक्टर आ जाएगा e to the power integration minus one d x, यानी e की पावर माइनस एक्स। तो ये आ जाएगा f dash x into integrating factor e power minus x, इधर बन जाएगा वन डी एक्स, यानी f dash x into e power minus x आ रहा है एक्स प्लस सी। अब हमारे पास में एफ जीरो और एफ डैश जीरो दिया हुआ है, तो x की वैल्यू को अगर मैं जीरो पुट कर दूं, एफ डैश जीरो की वैल्यू वन है, ये भी आ रहा है वन, इधर जीरो प्लस सी यानी c की वैल्यू वन है। c की वैल्यू वन अगर रख दी जाए तो एफ डैश एक्स यहाँ से सॉल्व करने पर आ गया, c की वैल्यू वन रख दो तो this is x into e की पावर x प्लस ई की पावर x, c की वैल्यू को वन रख दिया। नाउ फर्दर इसे इंटीग्रेट कर लेना है, तो इंटीग्रेट कर लीजिए, यहाँ से एफ एक्स ये क्या मिल जाएगा, x इंटू ई की पावर x का integration, this will be x into e की पावर x, ठीक है ना, बाई पार्ट लगा देते हैं, माइनस ई की पावर x और इसका इंटीग्रेशन e की power x plus integration constant. तो एफ एक्स फंक्शन हमारे पास में आएगा x इंटू ई की पावर x प्लस कांस्टेंट। अब क्योंकि एफ जीरो की वैल्यू जीरो है तो फंक्शन बन जाएगा x इंटू ई की पावर x। अब अगर ये फंक्शन है x इंटू ई की पावर x, तो इसका मतलब यहाँ पर बचेगा ओनली e की पावर x, और e की पावर x को अगर मैं इंटीग्रेट करूंगा तो e की पावर x ही आएगा। e की पावर x में लिमिट अगर रख दें जीरो से वन तो ये आ रहा है e power one minus e power zero one. अब कह रहा है कि इसका और इसका नंबर ऑफ सोल्यूशन क्या है, तो वो तो समझ में आता है। ये हमारा एक सर्कल है, रेडियस वन है, और e माइनस वन की अगर बात करें तो e माइनस वन वैल्यू वन से ग्रेटर है। तो इसका मतलब y is equal to e minus one, वो लाइन मेरी यहाँ कहीं होगी, इन दोनों का कोई इंटरसेक्शन नहीं आएगा, तो हमारे पास में जो नंबर ऑफ सोल्यूशन आएंगे वो आएंगे जीरो। चलिए नेक्स्ट प्रॉब्लम देखते हैं। A differentiable function g satisfies this relation for all x, then आपको ये लिमिट फाइंड आउट करनी है। तो ये भी डिफरेंशिएशन से रिलेटेड एक प्रॉब्लम है, थोड़ा सा रीअरेंज करते हैं। यहाँ पर x भी प्रेजेंट है तो x इंटू जी टी, ये x इस इंटीग्रेशन के बाहर आ जाएगा क्योंकि वेरिएबल तो t है, और इसके बाद में इस वाले पार्ट में कोई दिक्कत नहीं है, plus integration zero to x one minus t g of t d t.
नाउ ये कह रहा है ये एक आइडेंटिटी है तो इसे डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं, इसे डिफ्रेंशिएट कर दीजिए। इधर लगेगा प्रोडक्ट रूल, तो ये आएगा x into g x plus integration zero to x g t d t. इसका डिफ्रेंशिएशन आप लिखेंगे one minus x into g x और इधर four x cube plus two x. अब आपको जी डैश एक्स चाहिए यहां पर, तो एक बार इसे और डिफ्रेंशिएट करना पड़ेगा। ये एक्स जी एक्स कैंसिल कर दीजिए, यहां पर जी एक्स बचेगा तो ये पार्ट कैंसिल हो गया इसके साथ। फिर से डिफ्रेंशिएट कर दें तो ये आएगा जी एक्स, इसकी बात करें तो ये आएगा जी डैश एक्स। इधर अगर देखें तो आ रहा है twelve x square plus two. तो अब इसने पूछा है कि इस फंक्शन की ज़ीरो पर लिमिट क्या है। अगर मैं इसकी ज़ीरो पर लिमिट निकाल दूं तो ज़ीरो पर दिख जा रहा है कि जो लिमिट है वो हमारे पास में टू के बराबर है, तो इसका आंसर आ जाना चाहिए टू के बराबर। ओके, तो यही लास्ट प्रॉब्लम था। तो आई होप आपको सोल्यूशन समझ में आया होगा। ठीक है, थैंक यू।